हेलो एबरीवेन वेल्कम बाक टो मैं यूट्यूब चानल तो आज इस वीडियो में देखेंगे कि हाउ टू ड्रॉ बैक ग्राउंड तो मैंने इस वीडियो में आपकी साथ बैक्ग्राउंड शेयर क्या हुआ है कि मैंने कैसे ड्रॉ किया है तो अगर आप लोग अच्छा जाता है क्योंकि यह काफी अच्छा लगता अगर डाले तो इसके चुबर के आता है तो देखते हैं मैंने यह कैसे डाला किसी भी लाइट शीट की पैंसल से सबसे पहले हम बबल्स बना लेते हैं चोटी बड़ी आपको जैसे बनाने हैं आप उसे अपनी अपनी अनुसार बन कुछ दूर है कि यह रियलिस्टिक लगता है अगर आपने बहुत कम बनाए है और दूर दूर बना दी तो वह भी तर बैकरण नहीं लगता तो आप लोग जब भी बनाए थोड़ा पास कुछ बहुत क्लोस कर दें कुछ दूर कर दें चोटे और बड़ी तो नहीं तो इसे की Archive Star ya रियलिस्टिक लगेगा। अब हम करता है किसी भी Pencil के याप से वैजसे तो जब भी आप में आप दूर करते दो जा इन का म tou anti- p стало últimoல जों की तो तो उस निया होता है कि हमें तो तोड़ा काम ज्ывать करना पड़ता है करेंध हैं तरह कियों और यहां पर यहां पर यूस्ट करे तो हमें एक चीछ में ज्याद लिखना वराइगा कि पैणल को में पेच्छ से पैकर की और हल्की प्रैश्र के साथ ही यूज्ट करें जिसके बलंडिंग इसली हो जाए हम थोड़ा युझाना युस करिंगी तो वहां पर क्या होता है कि हम ब्लांदिंगर autism नहीं आती हैं नहीं रिख्ताशा के यस लिखता है के सव दूधा के देख्यूब youräre फिर ऐसे लागें। आप मुझे लगते हम यह रहें कि यह उघ्लगे日本 घ्लम आुसे हमएं 10 आप की में बार भर से ब्लाइट करेंगे path सबसे फेले आइ सर्फिस को हम हाइलाइब उसके बाद आभ पेट वीच बीच में उसके नीडिड जर ले सकते हैं या फिर आप चार कुल पैंसिल वाइण वाइड वाली ले ले सकते हैं मैंने हाँँ पे नीड़ लिया हुआ है ऐगर आप निकिसे ड्रॉव धर겠지만 बेग्ग्राउंड ड्रो किया है अरे से ट्राइ कर सकते हैं अब हम सीम प्रोसेस चुमें आपको बाता है कि इनर सर्फेस और आउटर सर्फेस जोन को हमने हाइलाइट करने और हल्का से ब्लांड कर देना लास्ट में और कुछ पार्ट से उसके हमने ब्लाग ही रखना है जिससे कि वह थोड़ा सा रियलिस्टिक हमें पैंसलिक ट्रोक से पुरा स्केच तायार करना बड़ता है तो हमें काफी चाइम लगता है और उसमें काफी महनत भी होती है और तो इसलिए अभी जो यह मैं ताइमलेफ में वीटियो दिखा रहा हुए क्यों कि मैं रीलित अर्वीटियो दिखांगी तो यह काफी कर सकते हैं सेम बना सकते हैं इसलिए आप से भी बन जाएगा बहुत ईजी और बहुत ही सुन्दर दिखता है यह बनने के बाद तो गाइस जितने भी स्टेप थे जो भी इसमें जैसे करना था आप मैं आपको बता दिया आप सेम प्रोसेस हमागे करते जाएंगी लाइट की वज़े से मेरा बैक्ग्राउंड थोड़ा नहीं दिख पा रहा है क्योंकि स्केच क्या होता है कि कैमरे में कुछ अलग दिखने जाता है कि लाइट मेरे पार सभी साइड लाइट पढ़ती है और अगर उपर से लाइट पढ़ती है तो एक्वल दिखता पर अभी लाइट की विज़से थोड़ा से चेंज़ लग रहा है पर बैक्ग्राउंड थोड़ा डार कैसे और आर्मोस्ट अवे तैयार है और आप लोग अब देख सकते हैं कि ये कैसा लग रहा है और कैसे बबल्स बिल्कुर रियलिस्टिक लग रहे हैं और बहुत सुन्दर ये लगता है अगर आप लोग बनाना चाहेंगे तो अपने बैक्ग्राउंड में किसी भी स्केच के आप डाल सकते हैं बहुत प्यारा लगेगा और आप देख सकते हैं मिरे स्केच को डिटेलिंग में आप लोग को दिखा रहे हूं इसमें जो ए वर्क था काफी जादा डिटेलिंग वाला था तो मुझे बहुत ताइम भी लगा था इस स्केच में क्योंकि काम जादा था तो डिपैंड भी उसी पर करता है कितना टाइम अप ले रहे हूं तो गाइस if you like this video and want me to make more tutorial video then hit that like button because it motivates me to make more videos thank you हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 ह